बीते दिनों देश के सबसे अमीर उद्योगपति मुकेश अंबानी के बेटे की शादी पर केंद्रीय मंत्री जीतन राम मांझी ने रविवार यानी चौदह जुलाई को एक कटाक्ष किया है। पत्रकारों के शादी में नहीं जाने के सवाल पर उन्होंने कहा है कि इस शादी में फूहड़ प्रदर्शन हुआ है। शादी में फूहड़ कपड़ों के कारण अंग अंग दिख रहा था। हमारा परिवार ऐसी जगहों पर नहीं जा सकता था। केंद्रीय मंत्री ने बताया कि हमें निमंत्रण मिला था, शुभकामना भेज दिया है। दरअसल जीतन राम मांझी से पत्रकारों ने ये सवाल किया था कि आप अंबानी के बेटे के शादी में क्यों नहीं गए, आपको निमंत्रण मिला या फिर निमंत्रण नहीं मिला था। इस पर जवाब देते हुए केंद्रीय मंत्री जीतन राम मांझी ने कहा कि अंबानी के बेटे के शादी में शामिल होने के लिए हमें निमंत्रण मिला था, लेकिन वहां लोग फूहड़ कपड़े पहनकर आए थे। जिस तरीके का प्रदर्शन शादी में हुआ, जो माहौल देखने को मिला, उस माहौल में हम अपने परिवार के साथ नहीं जा सकते थे। आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री जीतन राम मांझी जहानाबाद में एक निजी कार्यक्रम में शिरकत करने पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि अंबानी के यहाँ का जो माहौल था, उस माहौल और संस्कार संस्कृति में हमारा परिवार नहीं ढल पाता, क्योंकि हम गरीब परिवार से आते हैं और गरीबी अमीरी का अंतर दिखाई देता। वहां लोग फूहड़ कपड़ों में एक दूसरे के साथ डांस करते हुए दिखाई दे रहे थे और ऐसे माहौल में हम अपने परिवार के साथ नहीं जा सकते थे, इसलिए अंबानी के बेटे की शादी में नहीं गए, लेकिन शुभकामनाएं भेजने का काम कर दिया है।
देखिए, हम बहुत छोटे तबके के लोग में से हम हैं। इस संस्कृति में वहाँ पर स्वागत हुआ और बारात थी। हमको ऐसा लगा कि हमारी पत्नी, हम लोग क्या आज देखा जिस प्रकार से उसको हम कहते हैं कि फुहर ड्रेस में लोग थे, सारा अंग हम लोग देख रहे थे। तो ऐसा हम अपने बेटी और बहू को उस रूप में वहाँ पर ले जा करके रखते। जिस प्रकार से लोग सूट और पैंट पहन करके वहाँ जाते हैं, कमर हिलाते हैं या नचते, ऐसा हम करेंगे क्या? ऐसा हम नहीं सोचा कि इस तरह से होना मेरे लिए ठीक नहीं है, इसलिए हम उनको अलग से शुभकामनाएं भिजवा दिए हैं। अपना जो ये क्या होता है वो न्योता न्योता हम भिजवा दिया है। लेकिन हम जाना इसीलिए उचित नहीं समझे कि उसी भव्यता में उतना जो उन लोगों का जो प्रदर्शन है अमीरी का, उस प्रदर्शन में हम छज नहीं पाएंगे, एडजस्ट नहीं कर पाएंगे, इसलिए हम जान।
गौरतलब है कि देश की चर्चित और महंगी शादियों में एक उद्योगपति मुकेश अंबानी के बेटे की शादी में राजनीतिक, सामाजिक, फिल्म और क्रिकेट जगत के साथ साथ देश की नामचीन हस्तियों ने शिरकत किया और वर वधू को आशीर्वाद देने भी पहुंचे। इसी को लेकर पत्रकारों ने जीतन राम मांझी से सवाल पूछा कि आप क्यों नहीं गए, जिस पर मांझी ने अपने ही अंदाज में बयान दे दिया। आपको बता दें कि बिहार के बड़े राजनीतिक घराने में से एक लालू यादव की फैमिली भी वर वधू को आशीर्वाद देने शादी में पहुंची थी।